हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। गणित शिक्षण की इस महत्वपूर्ण क्लास में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड, पिछले लेक्चर में फ्रेंड हम लोग जो है गणित शिक्षण की कुछ विधियों के बारे में चर्चा कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण विधियों के बारे में चर्चाएं कर ली थी। व्याख्यान सॉरी संश्लेषण विधि, विश्लेषण विधि, आगमन विधि, निगमन विधि, इन सभी महत्वपूर्ण विधियों के बारे में साथ ही साथ हम लोगों ने आ, आपके जो है एक हमारा सॉरी चलिए एक बार इसको रिवीजन कर लेते हैं जो जो हम लोगों ने देखा है, क्योंकि ये हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ये खेल विधि और आगमन विधि, निगमन विधि और इसके साथ साथ संश्लेषण विधि और विश्लेषण विधि, इन सभी विधियों के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। आज एक बेहद इंपॉर्टेंट और आप परीक्षा के दृष्टिकोण से बेहद महत्वपूर्ण विधि के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं, जिस विधि का नाम है फ्रेंड प्रयोगशाला विधि। प्रयोगशाला विधि या कहिएगा इसको एक्सपेरिमेंटल मेथड। वैसे जनरली तो ये जो विधि है यह विज्ञान शिक्षण के लिए प्रयुक्त होती है, लेकिन इसका एक अहम रोल होता है गणित शिक्षण में। क्या रोल होता है फ्रेंड, उसी के बारे में हम लोग अध्ययन करने वाले हैं। पहले इस प्रयोगशाला विधि के बारे में समझ लेते हैं कि प्रयोगशाला विधि का वास्तव में अर्थ क्या है। तो प्रयोगशाला विधि का मतलब आप समझ रहे होंगे, अगर इसके शब्द को तोड़ मरोड़ मरोड़ के देखा जाए तो प्रयोग के लिए शाला, अर्थात इस विधि के अंतर्गत हम बच्चों को प्रयोग के माध्यम से शिक्षण करवाते हैं, या इसका एक सामान्य सा अर्थ है। चलिए इसके बारे में कुछ और भी इंटरेस्टिंग बातें देख लेते हैं, जहाँ से यहाँ से प्रश्न बनते हैं जिससे इस तरीके से। चलिए देख लेते हैं। विज्ञान शिक्षण के भांति गणित शिक्षण में भी अधिक रुचि, गणित शिक्षण को भी अधिक रुचिकर बनाने में इस विधि का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जैसे ही प्रयोगशाला विधि का जिक्र आता है, वैसे ही हमारे माइंड में एक शब्द आता है जिसका नाम होता है विज्ञान शिक्षण। ठीक है, तो विज्ञान शिक्षण की बात कर रहे हैं हम लोग, तो विज्ञान शिक्षण की भांति गणित शिक्षण को ही अधिक रुचिकर बनाने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। शिक्षण की यह विधि, शिक्षण की यह विधि सीखने पर आधारित है। शिक्षण की यह विधि सीखने पर आधारित है। इस विधि में बालक क्या करता है, अपने व्यक्तिगत अनुभव को प्रेक्षण के द्वारा, निरीक्षण के द्वारा निष्कर्ष निकालता है। चलिए फ्रेंड इन तीनों पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं एक एक करके। तो विज्ञान शिक्षण की बातें गणित को भी अधिक रुचिकर बनाने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि शिक्षण को नीरसता से बचाने के लिए इस विधि के माध्यम से शिक्षण को रुचिकर बनाया जाता है। जैसे प्रयोगशाला विधि के द्वारा हम लोग क्या है, मोस्टली जिस सब्जेक्ट का शिक्षण किया जाता है, जिस सब्जेक्ट का अध्ययन अध्यापन किया जाता है, वह हमारा क्या होता है, वह हमारा है विज्ञान। लेकिन यहाँ पर गणित शिक्षण को भी इसमें इन्वॉल्व किया जाता है, क्योंकि इसके माध्यम से इसके माध्यम से जो शिक्षण होता है वो अत्यंत रुचिकर और प्रभावशाली होता है, क्योंकि बच्चे इस विधि के द्वारा मतलब क्या करते हैं, जब चीज़ों को वो प्रयोग के द्वारा सीखते हैं और उसके पश्चात जब उनको नियम के बारे में उसके जोड़ा जाता है तो चीज़ों को समझना उनके लिए अत्यंत सरल हो जाता है और जो चीज़ें होती हैं वो सीधा उनके मस्तिष्क पटल पर स्पष्ट रूप से छाप छोड़ देती हैं, जिससे विषय वस्तु को समझना उनके लिए बेहद सरल हो जाता है, क्योंकि प्रयोग के द्वारा की गई क्रियाएँ अननोन समय तक उनके मस्तिष्क पर विद्यमान रहती हैं और उनके मस्तिष्क में एक अमिट सी छाप छोड़ देती हैं, जो किसी भी परिस्थिति में यदि उस प्रकार की समस्या उनके सम्मुख आती है, जिस प्रकार की समस्या को उन्होंने प्रयोग के माध्यम से समझा है, प्रयोग के माध्यम से उसके निष्कर्ष तक पहुँचा है, वह उसको आसानी से हल कर लेंगे और उस समस्या के निष्कर्ष को भी निकाल पाएंगे। इसी वजह से इस विधि का प्रयोग किया गया गणित शिक्षण में, क्योंकि जनरली तौर पर इस विधि के द्वारा विज्ञान शिक्षण, क्योंकि विज्ञान विषय ऐसा है जो पूरी तरीके से प्रयोग पर आधारित है, क्योंकि बच्चों के क्या, क्यों, कब का जो उत्तर देता है, क्या, क्यों, कब, इन प्रश्नों का जो उत्तर देता है वह है विज्ञान विषय। विज्ञान विषय में हम बच्चों के जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं और या तो देने का प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि वह दिया जा सकता है, वह संभव है। उसमें जितने भी प्रश्न होते हैं वो तार्किक होते हैं, क्योंकि उनके उत्तर संभव हैं, क्योंकि विज्ञान पूरी तरीके से तर्क और प्रयोग पर आधारित है। इसीलिए प्रकार गणित का भी कुछ हिस्सा, कुछ भाग तर्क और प्रयोग पर आधारित है। यहाँ हम बच्चों को तर्क के माध्यम से, प्रयोग के माध्यम से चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझा सकते हैं। इसीलिए फ्रेंड इस विधि का प्रयोग किया गया, क्योंकि यह कक्षा के माहौल को या कक्षा के परिवेश को बेहद रुचिकर बनाने में सहायता प्रदान करती है। शिक्षण की यह विधि सीखने पर आधारित फ्रेंड, इस विधि के द्वारा क्या होता है कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है सीखने करते हैं, इसलिए इसका जो फोकस है वह सीखने पर ज़्यादातर होता है। इस विधि में बालक अपने व्यक्तिगत अनुभव, प्रेक्षण का प्रयोग कर निरीक्षण के आधार पर निष्कर्ष निकालते हैं। कहने का मतलब कि जो प्रयोग करवाया जा रहा है बच्चे उसका अवलोकन करते हैं, तत्पश्चात क्या करते हैं, अपने व्यक्तिगत अनुभव का प्रयोग करते हैं कि मतलब हमने वास्तव में सीखा क्या है, हमने वास्तव में क्या अनुभव निकाला है, क्या सीखा है, और उसके पश्चात उन सभी का शिक्षक के द्वारा निरीक्षण करवाया जाता है और निरीक्षण करने के पश्चात एक निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है जो हमारे विषय वस्तु का प्रारूप होता है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल हम बच्चों को भिन्न की अवधारणा से परिचित करवाने वाले हैं, भिन्न की अवधारणा सिखाने वाले हैं, तो भिन्न की अवधारणा के लिए क्या करते हैं हम लोग, पहला एक प्रयोग का मतलब कक्षा का माहौल ऐसा बनाते हैं कि हम लोग एक प्रयोग के माध्यम से भिन्न की जो अवधारणा है उसको समझाते हैं। फॉर एग्जाम्पल क्या कर लेते हैं, हम लोगों ने किसी ऑब्जेक्ट को, ऐसा किसी ऑब्जेक्ट को जो है लिया, जिनके हमने क्या किया, मतलब जिनका हम लोग प्रयोग कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए हमने एक कोई भी गोली गोलाकार आकृति ली है, जैसे मान लीजिए हम लोग समझिए एग्जाम्पल के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एक सेब को ले सकते हैं एग्जाम्पल में, ठीक है। सेब के माध्यम से क्या करेंगे, हम उसको सेब को जो है उसको सामने रखेंगे और रखने के पश्चात क्या कर देंगे, हम बताएंगे उनको कि आज हम एक प्रयोग के माध्यम से भिन्न की अवधारणा सीखने वाले हैं। तो बच्चों का ध्यान ऑटोमेटिक इस बात पे पहले जाएगा कि वास्तव में सर सेब के साथ करने क्या वाले हैं, कि क्या प्रयोग करने वाले हैं, क्या सेब के साथ क्या करने वाले हैं। सेब को रखने से ही उनके मस्तिष्क में बातें चलने लगती हैं कि सेब के साथ होगा क्या, तो पूरा ध्यान उनका सेब की तरफ आ जाता है। तो इसलिए सबसे पहला जो हमें फ़ायदा होता है कि बच्चों का अट्रैक्शन, मतलब बच्चों का जो अट्रैक्शन होता है वह कक्षा की तरफ आ जाता है, कक्षा की तरफ उनका इंटरेस्ट जो है आ जाता है मात्र सेब रखने से। उसके बाद प्रयोग के रूप में हम क्या करते हैं, एक चाकू उठाते हैं और सेब को दो हिस्से में काट देते हैं। दो हिस्से में काटने के पश्चात एक हिस्सा इधर, मतलब दो हिस्सा हो जाता है। तो फिर हम बच्चों से बारी बारी से पूछना प्रारंभ करते हैं कि हमने क्या किया, तो सारे बच्चों ने मतलब जो जनरली जवाब है वो देना प्रारंभ करते हैं कि सर आपने सेब को दो हिस्से में काट दिया, सेब को दो हिस्से में काट दिया, सेब को मतलब जितने भी बच्चे हैं लगभग लगभग सभी का आंसर आने चालू हो गया। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, इस प्रयोग के माध्यम से हम उनको जो है तथ्यों तक हमने उनका मतलब हम ये देखते हैं कि आप इससे मतलब क्या आपने देखा, क्या आपने निरीक्षण किया, निरीक्षण उनके निरीक्षण का हम लोग संज्ञान में कर लेंगे, मतलब क्या क्या उन्होंने उनकी क्या भावनाएं हैं, क्या उन्होंने इसके विषय में समझा कि मतलब वास्तव में कुछ इनको अर्थ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इस प्रकार से उनके फीडबैक लेते हुए तब हम सिद्धांतों पर पहुंचेंगे और निष्कर्षों पर पहुंचेंगे। फिर बोर्ड पर हम उस आकृति को बनाएंगे, इस गोलाकार आकृति को बनाएंगे, फिर इसको दो हिस्से में काटेंगे और पुनः हमसे पूछ उनसे पूछेंगे तो पुनः उनके जवाब का हम लोग फीडबैक लेंगे। तत्पश्चात अपने निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि किसी भी पूर्ण आकृति को दो हिस्सों में बांट देना, दो हिस्सों में बांट कर उसको संख्यात्मक रूप में प्रदर्शित करना ही भिन्न कहलाता है। मतलब किसी भी वस्तु को बांटने की जो प्रक्रिया है वह भिन्न की प्रक्रिया कहलाती है। इस प्रकार से हम उनको भिन्न की अवधारणा का ज्ञात कराते हैं और वो भिन्न की अवधारणा को समझ पाते हैं। तो जैसे हमने उनके उन्हें पहले एग्जाम्पल बताया था, पहले हमने जो प्रयोग किया था सेब के साथ कि सेब को दो हिस्से में काटा था, तो उस प्रयोग के का सहारा लेते हुए हम बताएंगे कि इसको यदि हमें संख्यात्मक रूप में रखा जाए तो सेब एक है, काटा हमने कितने भाग में, दो भाग में, तो इसको लिख सकते हैं एक बटा दो के रूप में। मतलब किसी एक वस्तु को आप जितने भाग में काट सकते हैं उतना नीचे लिखेंगे और जितना वस्तु है उतना ऊपर लिखा जा सकता है। तो इस प्रकार से हम उनको जो है भिन्न की अवधारणा के से परिचित कराते हैं। प्रयोग भी हमने किया और उनके माध्यम से निष्कर्ष तक भी पहुँचे। तो इस प्रकार से हमारे प्रयोगशाला विधि के जो शिक्षण है वह पूर्ण होती है। और अंत में फीडबैक जरूर लेते हैं कि बच्चों ने सीखा कि नहीं सीखा, उनका इंटरेस्ट किस प्रकार से बना हुआ है। तो इस प्रकार से हम लोग जो है उनके इस माध्यम से शिक्षण करवाते हैं। आइए कुछ और महत्वपूर्ण बातें देख लेते हैं इसके बारे में।
चलिए, प्रयोगशाला विधि के कुछ गुण हैं जिनका अध्ययन करना बेहद महत्वपूर्ण है कि यह छोटी कक्षाओं में बालकों के लिए उपयोगी सिद्ध होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया एग्जाम्पल के रूप में, यह डाउट, यह लाइन आपका बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि कैसे एग्जाम्पल के माध्यम से और कैसे ये छोटी कक्षाओं के बालकों के लिए उपयोगी विधि है। इसका मैंने आपके सामने एक अच्छा एग्जाम्पल, एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत कर दिया कि कैसे यह विधि प्रभावशाली है छोटी कक्षाओं के बच्चों के लिए। आगे, छात्र अपने व्यक्तिगत अनुभव, प्रेक्षण व निरीक्षण के द्वारा निष्कर्ष निकालते हैं। कहने का मतलब फ्रेंड कि बच्चे जो देखते हैं, जो समझते हैं, जो सुनते हैं, उसके आधार पर ही तथ्यों की, तथ्यों का पता लगाते हैं, तथ्यों की जानकारी प्राप्त कर पाते हैं। इस विधि द्वारा अर्जित ज्ञान अस्थायी होता है फ्रेंड। कहने का मतलब क्या है, जब प्रयोग के द्वारा उनको चीज़ों को सिखाया जाता है और वो चीज़ों का आत्मसात करते हैं और चीज़ों के समझ के जो है तत्पश्चात अपनी फीडबैक भी देते हैं, तो उस प्रक्रिया के द्वारा जो भी ज्ञान उन अर्जित करते हैं, जो भी ज्ञान वो सीखते हैं, वह बेहद महत्वपूर्ण और उनके लिए क्या होता है, उनके लिए मतलब अस्थायित्व की भावना जो है पैदा करता है। मतलब कह सकते हैं एक तरीके से उनके मस्तिष्क में उनका एक विशेष स्थान हो जाता है। वह इस प्रकार की समस्या या इस प्रकार की मतलब जो भी इन्होंने इस ज्ञान को सीखा है उसको क्या है, वह हर परिस्थिति में उसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि यह ज्ञान उनके मस्तिष्क में अस्थायी रूप ले लेता है, जो समस्याओं का समाधान करने के लिए काफ़ी हद तक उनको उनकी मदद करता है और वो चीज़ों को आसानी से सॉल्व कर पाते हैं। आगे, छात्र प्रयोगशाला विधि के द्वारा, छात्र प्रयोगशाला विधि के द्वारा विभिन्न गणितीय उपकरणों का प्रयोग सीख पाते हैं। जैसे फ्रेंड हमने देखा है कि बच्चों के लिए क्या होते हैं, बहुत सारे गणितीय उपकरण जो है प्रयोग किए जाते हैं। गणितीय उपकरण जो है बहुत सारे प्रयोग में लाए जाते हैं और जिनको क्या करता है बच्चे जो है समझ कर उसकी विधि से द्वारा अध्ययन करते हैं। जैसे हमने देखा गणित किट, गणित किट के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है, छोटी कक्षाओं के बच्चों में हमने आप पढ़ा भी होगा। तो आप सभी लोग जो है यदि प्रशिक्षण किया है तो आप जानते हैं कि गणित शिक्षण संबंधित बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, बहुत सारी सामग्री होती है जिनको गणित किट बोला जाता है। तो गणित किट के इंस्ट्रूमेंट के बारे में भी, यंत्रों के बारे में भी जानकारी हम लोग प्रयोगशाला शिक्षण विधि के अंतर्गत ही करते हैं। जब हम प्रयोगशाला शिक्षण विधि के सहारा से शिक्षण का कार्य करते हैं तो उन इंस्ट्रूमेंट के बारे में, उन उपकरणों के बारे में हम बच्चों को जानकारी देते हैं और साथ ही साथ उनके प्रयोग के बारे में ही बच्चों को हम लोग परिचित करवाते हैं, ठीक है, और बच्चे उसके प्रयोग को सीख भी पाते हैं। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड, चलिए ये तो बात हो गई गुण की, अब बात करेंगे इसके दोष की। चलिए फ्रेंड दोष के बारे में चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि दोष के बिना किसी भी विधि की दोष या गुण के बिना वह विधि पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं होती है। तो हमने गुण के बारे में चर्चा कर लिया है, अब दोष के बारे में चर्चा करेंगे। तो क्या-क्या दोष होते हैं यह भी देखना बेहद ज़रूरी है कि बड़ी कक्षा की, बड़ी कक्षा की, सॉरी, बड़ी संख्या की कक्षा में तथा बड़ी कक्षाओं के बालकों के लिए यह अनुपयुक्त विधि है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि जहाँ काफ़ी सारे बच्चे हैं एक क्लास में और वो बड़े क्लास के बच्चे हैं, तो इस विधि द्वारा शिक्षण क्या होता है फ्रेंड, वह अनुपयुक्त होता है। कहने का मतलब फ्रेंड वह प्रभावी नहीं होता है, क्योंकि ज़्यादा बच्चों के लिए यह विधि प्रभावशाली नहीं होती है, क्योंकि सभी बच्चों का व्यक्तिगत भिन्नता अलग अलग होती है। तो क्या पता हमारी कक्षा में जितने बच्चे हैं सभी की बुद्धिमत्ता एक जैसी नहीं है। कुछ बच्चे थोड़ा सा तेज़ तैराक हो, कुशाग्र बुद्धि के हों, या कक्षा मतलब कुछ शरारती हों, नटखट हों। तो ज़्यादा बच्चों के द्वारा इस विधि को हम लोग प्रयोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्या होता है अगर ज़्यादा बच्चे हैं तो उनके प्रयोग को समझना, प्रयोग के लिए फीडबैक लेना, प्रतिपुष्टि लेना और सबका ध्यान आकर्षित करना थोड़ा सा मतलब मुश्किल का हो जाता है, इसलिए यह विधि अनुपयुक्त हो जाती है। इस विधि के द्वारा गणित के सभी समस्यात्मक प्रश्नों को हल नहीं करा जा सकता। मतलब फ्रेंड क्या है कि सभी सभी समस्याओं के लिए इस विधि द्वारा शिक्षण करना संभव नहीं है, जो कि इसका एक महत्वपूर्ण दोष हो जाता है। केवल योग्य और कुशल अध्यापक इस विधि के द्वारा शिक्षण का प्रयोग मतलब इस विधि का प्रयोग कर सकते हैं। मतलब कहने का मतलब फ्रेंड कि जो पूरी तरीके से इस विधि से परिचित है, इस विधि की बारीकियों को समझता है और इस विधि के मतलब इस विधि के क्या क्या मतलब उद्देश्य हैं, किन किन टॉपिक के लिए इस विधि के द्वारा शिक्षण कराया जा सकता है, क्योंकि हमने पहले ही लाइन में पढ़ा कि सभी समस्याओं के लिए सभी समस्याओं के द्वारा मतलब सभी समस्याओं को इस विधि के द्वारा हल नहीं कराया जा सकता या इस विधि के द्वारा शिक्षण नहीं कराया जा सकता। तो किन विधियों के लिए मतलब किन समस्याओं के लिए इस विधि द्वारा शिक्षण कार्य किया जा सकता है, किन समस्याओं के लिए इस विधि द्वारा शिक्षण कार्य नहीं किया जा सकता है, यह केवल एक कुशल और योग्य अध्यापक ही समझ सकता है जिसने इस विधि के की बारीकियों को समझा है, इस विधि के बारे में पूर्ण रूप से अध्ययन किया है और इस विधि के उपयोग के बारे में अच्छे से समझा है, वही इसका इस्तेमाल कर सकता है। सभी के लिए सभी अध्यापक या सभी जो हमारे मतलब अध्ययन करता है, जो हमारे शिक्षण करता है, सभी लोग इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो यह भी क्या है, इसका एक महत्वपूर्ण दोष बन सकता है कि जो इसका फुल तरीके से नॉलेज रखता है वही इसका प्रयोग कर सकता है। चलिए फ्रेंड एक बार इसको रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद अगली विधि के बारे में जो है पढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड हम लोगों ने प्रयोगशाला विधि के बारे में पढ़ा, उसका एक हल्का सा रिवीजन कर लेते हैं क्योंकि हमने विधि के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है। तो एक रिवीजन करके इस विधि को पूर्ण रूप से समाप्त करते हैं और अगली विधि की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए प्रयोगशाला विधि के बारे में अच्छा से रिवीजन कर लेते हैं। हमने देखा क्या फ्रेंड, प्रयोगशाला विधि जो होता है यह विज्ञान शिक्षण के भांति ही गणित शिक्षण को अधिक रुचिकर बनाने के लिए प्रयोग में लाया गया है। क्योंकि फ्रेंड क्या होता है कि जैसे बच्चों के ध्यान को आकर्षण करने के लिए क्या होता है, हम विज्ञान में विभिन्न प्रकार के प्रयोगों का सहारा लेते हैं, उस प्रकार उसी प्रकार जो है गणित विषय को आकर्षक बनाने के लिए, रुचिकर बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्रयोगशाला विधि का प्रयोग करते हैं और जिससे बच्चों का हम लोग ध्यान कक्षा की तरफ आकर्षित कर पाए, उनके अटेंशन को हासिल कर पाएँ, जिससे चीज़ों को सिखाना अत्यंत सरल हो पाए और बच्चे आसानी से उसको सीख पाएँ। तो इसलिए हम इस विधि का प्रयोग करते हैं। यह विधि करके सीखने पर आधारित है, मतलब लर्निंग बाय डूइंग पर प्रोसेस पर आधारित है। हम सभी को इस हम सभी ने इस बात को स्पष्ट रूप से पहले ही जान लिया है कि लर्निंग बाय डूइंग प्रोसेस से जो भी ज्ञान सीखा जाता है वह बिल्कुल अस्थायी होता है और लंबे समय तक बच्चे उसको अपने मस्तिष्क में रख पाते हैं और उसका प्रयोग करके जो है चीज़ों को सीख पाते हैं। तो यह विधि इसलिए महत्वपूर्ण है कि यह करके सीखने पर आधारित है और करके सीखने द्वारा जो ज्ञान प्राप्त होता है वह बिल्कुल अस्थायी होता है। तो यह इसका एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण विशेषता पूछा भी जा सकता है कि प्रयोगशाला विधि किस पर आधारित है, तो करके सीखने पर आधारित है। आगे इस विधि में जो बालक होता है फ्रेंड, वह अपने व्यक्तिगत अनुभव व प्रक्षेपण प्रक्षेपण प्रयोग के आधार पर निष्कर्ष निकालता है और अध्यापक के दिशा निर्देश में कार्य करता है और दिशा निर्देश भी देता है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि जब उसके सामने प्रयोग को रखा जाता है तो प्रयोग का वह अच्छे तरीके से निरीक्षण करता है और उसके मतलब व्यक्तिगत रूप से उसके बारे में देखता है, समझता है, सोचता है, तर्क करता है, वितर्क करता है और तत्पश्चात क्या करता है, वह निष्कर्ष तक पहुँचता है और इस निष्कर्ष में शिक्षक उसे दिशा निर्देशित करता है, उसे बताता है कि किन उद्देश्यों की उसको प्राप्ति करनी है, क्या समस्याएँ हैं, क्या समाधान उसका उपयुक्त होगा। इस प्रकार के मतलब इस प्रक्रिया में पूरी तरीके से शिक्षक उसकी सहायता करता है और उसे उद्देश्य की प्राप्ति करवाता है। तो यह व्यक्तिगत अनुभव को मतलब उससे कह सकते हैं एक प्रकार से उसके व्यक्तिगत ज्ञान और व्यक्तिगत जो बोध क्षमता है, जो तर्क क्षमता है, उसको जागृत करने का भी कार्य करती है। कुछ महत्वपूर्ण गुण के बारे में लोगों ने डिस्कस किया था, उस गुण के बारे में देख लेते हैं। तो महत्वपूर्ण गुण क्या थे इसके बारे में देखा था हमने कि छोटी कक्षाओं के लिए उपयोगी विधि है। आप सभी को पता है कि जितने भी छोटे बच्चे होते हैं, छोटे कक्षा के बच्चे होते हैं, उनके लिए विधि क्या होती है, बेहद उपयुक्त होती है। क्योंकि क्या होता है, उनका जो दिमाग होता है वह एक्सपेरिमेंटल जो है, मतलब प्रयोग वाली जो चीज़ें हैं उनकी तरफ ज़्यादा आकर्षित होता है। कि मतलब यदि हमको कुछ उनकी नई मतलब कुछ हम नई प्रतिक्रिया करते हैं, कुछ नया क्रियाकलाप यदि कक्षा में आयोजित करते हैं, तो उनका जो ध्यान होता है वह बहुत तेज़ी से आकर्षित होता है। वहीं जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उनका जो अट्रैक्शन होता है वह कम हो जाता है। चाहे हम जो भी विधि का प्रयोग करें, यदि वो सीखने के लिए इच्छुक होते हैं तभी सीख पाते हैं, अन्यथा वह नहीं सीखेंगे चाहे हम कुछ भी कर लें कक्षा में। तो इसलिए फ्रेंड ये छोटी कक्षाओं के बच्चों के लिए और कम बच्चों के लिए उपयोगी विधि होता है, क्योंकि जो छोटी कक्षा के बच्चे होते हैं वो थोड़ा सा जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं और नई नई चीज़ें चीज़ों को सीखने के प्रति आकर्षित होते हैं। तो इसलिए ये विधि जो होती है वो छोटी कक्षाओं के बच्चों के लिए काफ़ी उपयोगी होती है। पहला गुण और पहला महत्व इसका है। दूसरा, छात्र के व्यक्तिगत अनुभव प्रक्षेपण व निरीक्षण द्वारा निष्कर्ष निकालते हैं और इस विधि द्वारा जो ज्ञान अर्जित करते हैं वह बिल्कुल अस्थायी होता है। इस तथ्य को, इस लाइन को हम लोग ऊपर डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें क्या होता है फ्रेंड कि हम ऐसे प्रयोग को अपनाते हैं जिसमें बच्चों को इन्वॉल्व किया जाता है, बच्चों के के द्वारा ही क्या है तथ्यों के बारे में उनका निरीक्षण करवाया जाता है, उनसे तर्क वितर्क और सोच उनसे करवा मतलब उनकी चिंतन क्षमता को बढ़ाया जाता है, उन्हीं से तर्क वितर्क और चिंतन करवाया जाता है और निष्कर्ष तक पहुँचाया जाता है। इस दौरान केवल शिक्षक एक सहायकर्ता के रूप में उनकी सहायता करता है और उनके द्वारा क्या करता है, उन्हीं के द्वारा क्या है शिक्षण के अंतिम उद्देश्यों की प्राप्ति भी करवाता है, क्योंकि इस विधि द्वारा जो ज्ञान प्राप्त होता है वह बिल्कुल अस्थायी होता है। और आगे हमने क्या देखा फ्रेंड, एक इसका महत्वपूर्ण गुण और है, इसका एक महत्वपूर्ण गुण है कि प्रयोगशाला में प्रयोगशाला में गणितीय उपकरण के प्रयोग के बारे में भी वह सीख जाता है कि मतलब जो भी गणित शिक्षण के संबंधित जो गणित किट होता है जिसके बारे में केवल वो, वो उसने पढ़ रखा है, उसने किसी के मुँह से सुन रखा है, उस गणित संबंधित जो इंस्ट्रूमेंट है जैसे हमारा प्रोटेक्टर है और उसके बाद फिर मतलब चादा हो गया और कंपास हो गया, स्केल हो गया, मतलब और भी बहुत सारे गणित संबंधित जो गणित किट होते हैं और बहुत सारी उसमें जो है मतलब सामग्रियाँ होती हैं, उन सामग्री के प्रयोग के बारे में, उन सामग्री के उपयोग के बारे में वो समझ पाता है, देख पाता है, सीख पाता है और तत्पश्चात वह ज्ञान प्राप्त करता है। तो ये तो कुछ महत्वपूर्ण गुण हो गए। अब दोष के बारे में चर्चा करके इस विधि को समाप्त करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ लिया तो हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, तो जल्दी जल्दी इसके दोष को भी देख लेते हैं कि बड़ी कक्षा और बड़ी मतलब बड़ी संख्या में बच्चों और बड़ी कक्षाओं के लिए अनुपयुक्त है। क्यों है, मैंने आपको पहले बता दिया। इस विधि के द्वारा गणित के सभी समस्यात्मक प्रश्नों को हल नहीं करा जा सकता है, क्योंकि फ्रेंड इस विधि के द्वारा इस विधि के द्वारा हम गणित के सभी तथ्यों को, सभी समस्याओं का समाधान नहीं निकाल पाते। इसलिए यह विधि अपने आप में पूर्ण नहीं है, क्योंकि यह विधि तभी पूर्ण होती जब कितनी भी प्रकार की कोई भी समस्या और इस विधि के द्वारा हम लोग को उसके हल के पहुँच पाते तो यह विधि पूर्ण होती। लेकिन यह विधि अपूर्ण इसलिए हो जाती है कि सभी प्रकार की समस्याओं को हम इस विधि के द्वारा हल नहीं कर सकते, जो इसके दोष को दिखाता है। आगे केवल योग्य शिक्षक कुशल अध्यापक ही इस विधि का प्रयोग करके शिक्षण कर सकते हैं। कहने का मतलब फ्रेंड क्या कि जिन्होंने इस विधि के बारे में पूर्ण रूप से अध्ययन नहीं किया है, पूर्ण रूप से इस विधि के बारीकियों को नहीं समझा है, तो वह इस विधि के द्वारा अध्ययन अध्ययन का कार्य नहीं कर सकते हैं, शिक्षण का कार्य नहीं कर सकते हैं। यह केवल ट्रेंड या प्रशिक्षित अध्यापक इस विधि के द्वारा शिक्षण कार्य कर सकते हैं। अपूर्ण या अयोग्य जो शिक्षक हैं, जिन्होंने इस विधि के बारे में प्रयोग नहीं किया है, जिनको इस बात की भी जानकारी नहीं है कि कौन कौन सा टॉपिक है, कौन कौन सा जो नियम है, कौन कौन सा सिद्धांत इस विधि के द्वारा पढ़ाया जा सकता है, वह इस विधि के द्वारा कदापि शिक्षण कार्य नहीं कर सकते हैं, जो कि इसका महत्वपूर्ण दोष बन जाता है। तो ये था फ्रेंड आज का क्लास जिसमें हम लोगों ने प्रयोगशाला विधि के बारे में डिस्कस किया। प्रयोगशाला विधि के से क्या क्या प्रश्न बन सकते हैं, क्या उसके गुण होते हैं, क्या उसके दोष होते हैं, तो इन बात इनके बारे में डिटेल में हम लोगों ने चर्चा किया और इस विधि के बारे में समझा है। तो आई होप, मैं आशा करता हूँ कि यहाँ से बनने वाले एक भी प्रश्न आपके गलत नहीं होंगे। तो चलते मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye.